खाने का क्या इरादा है, उसका वादा कब आप पूरा करेंगे?
जो वादा किया वो हम निभाते ही हैं, ऐसी बात नहीं है।
बिल्कुल।
तो बस खाने की आपने डिमांड की है तो चलिए बात करते हैं हमारे बेहद खास मेहमान से जो नवमी की और आप सबकी ये विश पूरी करने वाले हैं।
ओके।
एक ऐसे मेहमान जिसे किसी इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है, उनका तो बस नाम ही काफ़ी है, शेफ Kunal Kapur. कुणाल, आपका बहुत बहुत स्वागत है डीडी मॉर्निंग शो में।
बहुत स्वागत है।
आप एक Celebrity chef हैं, एक फूड कनोजर हैं, एक रेस्टोरेंटर हैं, एक मीडिया पर्सनालिटी हैं।
Thank you so much.
लेकिन सबसे पहले तो हम ये जानना चाहेंगे कि हर चीज़ खाने से जुड़ी है, फूड आपके लिए क्या है?
<clears throat> First of all thank you so much, आपने बुलाया यहाँ पर। और uh, मेरे लिए फूड मेरी पहचान है, uh, मेरी आइडेंटिटी बन चुकी है क्योंकि uh, इतने सालों से मैं खाने से जुड़ा हूँ।
हम्म।
और आपने बिल्कुल सही बात करी कि हर चीज़ खाने से जुड़ी होती है, चाहे वो आपको सुबह उठकर एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट जाना है या कोई अच्छा सोचना है या कुछ क्रिएटिव करना है, जब तक आपका पेट नहीं भरा होगा, जब तक आपको न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा, आप दिन का कोई कार्य नहीं कर सकते।
बिल्कुल। बिल्कुल।
एब्सोल्युटली,
सो, मेरे हिसाब से खाना बहुत इंपॉर्टेंट है और घर का सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा रसोई घर है।
बिल्कुल।
हाँ, ये तो है।
तो अ, जैसे कि आपने बताया कि खाना आपके लिए क्या है, तो अगर हम आपसे यही पूछें कि आपने कब डिसाइड किया कि आप इसे मतलब शेफ़ बनना चाहते हैं, आप इसी को अपना करियर ऑप्शन चूज़ करना चाहते हैं, when did you decide this?
<clears throat> सो बड़ी इंटरेस्टिंग सी कहानी है क्योंकि मैक्सिमम uh, लोगों को लगता है, they expect कि जी अच्छा आप शेफ़ हैं, आप uh, शुरू से ही बचपन से आपको शौक रहा होगा और आपने सोचा होगा आप शेफ़ बनेंगे, आप कुकिंग करेंगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं था।
हम्म। खाना बनाएँगे।
अच्छा,
ओके।
तो ये बाय एक्सीडेंट हुआ। How it happened कि uh, uh, मेरे फादर और मेरी फैमिली चाहती थी कि मैं कॉमर्स में ग्रेजुएशन के बाद कॉलेज ज्वाइन करूँ and I pursue commerce banking में जाऊँ या सीए बनूँ। अब कॉमर्स बारहवीं तक तो कर ली, उसके बाद जब एडमिशन का समय आया तो मुझे पता था कि मुझे ना मैथ्स से बहुत डर लगता है। लाइक अभी भी कई दिन होते हैं जब मैं गंदे सपने से उठता हूँ, वो गंदा सपना यह था कि मेरे मैथ्स का एग्जाम है और मैंने कोई तैयार नहीं करी, या पेपर सामने आ गया मुझे कुछ नहीं आता।
Maths same.
So you, you get that right? तो you know कभी कभार ना आपको किसी चीज़ का स्ट्रेस होता है एज अ किड, बिकॉज आपको पता आप उसमें अच्छे नहीं हो या वो आपको पसंद नहीं है, लेकिन ना आपकी हिम्मत नहीं होती अपने फादर को स्पेशली फेस करने की, क्योंकि उनसे ना थोड़ा लहजे में भी आराम से बात करना पड़ता है।
I feel you.
मम्मी को तो आप बोल देते हो मम्मी मुझे नहीं करना, बट डैड को कैसे बोले?
हाँ।
तो टुक अ लिटिल कन्विंसिंग कि भाई मुझे नहीं करना। तो उन्होंने बड़ा लॉजिकल सवाल पूछा, अच्छा तो क्या करना है? अब इसकी तैयारी मैंने करी नहीं थी कि करना क्या है,
हम्म।
हाँ।
ये नहीं करना बट करना क्या है। तो उस दौरान ना मेरा एक फ्रेंड था, उसने कहा कि मैं होटल मैनेजमेंट कर रहा हूँ। मतलब ब्रिलियंट, मतलब सर होता क्या है वो? <laughs> तो खैर होटल में नौकरी लगती है, बहुत अच्छे आलीशान होटल। तो हम लोग दो चार होटल से ना जैसे गुजरते थे, फाइव स्टार होटल से दिल्ली में, तो अ, मैं कहता था हाँ बहुत अच्छा होटल है, मैं कभी गया नहीं था। तो आई थॉट हाँ तो मतलब बड़ी ग्लैमरस जॉब होगी।
हम्म।
तो मैं ताकि मैं कॉमर्स में या बैंकिंग में ना जाऊं, मैंने अपने डैड को कन्विंस कर लिया, सब कुछ पता कर लिया क्या होता है कैसे होता है, हालांकि कुछ नहीं पता था मुझे।
हाँ। हम्म।
And I got into this.
हम्म।
और उस वक्त मुझे जब था मैं गया, मैंने बोला अरे ये तो बिल्कुल ही अलग जगह है, यहाँ तो मतलब सब कुछ ही डिफरेंट है, ये तो बिल्कुल स्कूल जैसा नहीं है। और अपने मेरे कज़न से बात होती थी, कोई इंजीनियरिंग कर रहा है, मोस्टली इंजीनियरिंग कर रहे थे, तो उनसे तो बिल्कुल ही डिफरेंट, विपरीत और अलग दिशा है। बट देन मुझे ना बहुत अच्छा लगा, क्योंकि वहाँ पर आपसे ये नहीं पूछा जाता था कि आप पढ़ाई में कितने अच्छे हो, आपके कितने नंबर आए, कितने परसेंटेज से आप पास हुए, वो सब बेकार था। You know being a hotel management या होटेलियर जो होता है, चाहे वो आप शेफ बनिए या फ्रंट ऑफिस में जाइए या सर्विस में, किसी भी होटल के किसी भी महकमे में आप काम करना चाहते हैं, आपको कभी ये नहीं बोलते कि नंबर कितने अच्छे हैं, क्या याद है।
हम्म।
आपकी प्रेजेंस ऑफ माइंड के मतलब आप कितने अलर्ट हैं कि अगर यहाँ पर कोई ग्लास रखा है और किसी ने चाय खत्म कर दी, मुझे उठाना है।
हम्म। हम्म।
कोई अगर कस्टमर है वो सीढ़ी उतर रहा है, उसे तकलीफ हो रही है, उसके जाके पूछने सर आपको क्या हेल्प चाहिए, क्या मैं आपको कुछ कर सकता हूँ। कोई रेस्टोरेंट में आता है उसको एंटिसिपेट करना, अरे आपके पास छोटा बच्चे के साथ आए, क्या मैं उनके लिए नॉन स्पाइसी खाना बना सकूँ। So you need presence of mind, plus you need a very, आपको ना एक बड़ी अच्छी पर्सनैलिटी चाहिए जो आपको ओवर टाइम डेवलप करनी पड़ती है कि आप एक सर्विस इंडस्ट्री को एक प्रॉपरली
केटर कर सके,
केटर कर
केटर कर सकें।
बिल्कुल।
सके।
तो मेरे लिए वो एक रास्ता बना। और
हाँ, पर जब रास्ता बना तो आपने 5 स्टार होटल को देख के सोचा तो कि ठीक है मुझे यहाँ पर जाना है, इसलिए आपने पेरेंट्स को भी कन्विंस कर लिया, लेकिन क्या पहली जॉब लगी थी 5 स्टार होटल में?
मेरी पहली जॉब
और पहली जॉब कैसे लगी, कैसा था वो एक्सपीरियंस?
बहुत ही मज़ेदार सीन रहा। फर्स्ट जॉब मेरी फाइव स्टार होटल में थी, लेकिन उससे पहले ट्रेनिंग करी तो मुझे लगा ओके हम लोग फाइव स्टार होटल जा रहे हैं, मज़ा आएगा।
अच्छा।
तो जिस दिल्ली के फाइव स्टार होटल में मैंने ट्रेनिंग करी, वहाँ पर मैंने वहाँ बर्तन मांजे हैं, वहाँ पर मैंने टॉयलेट साफ़ करे हैं, वहाँ पर मैंने जितने भी पब्लिक एरियाज़ हैं रात को बारह दो बजे जब सब सो जाते हैं तो
मज़ा आएगा।
हाँ।
पूल साइड का जो होता है एरिया उसको स्क्रब कर करके, जालियाँ साफ़ करके, तो वो काम भी किया है, सीखा भी है।
हम्म।
तो जो मेरा वो भूत था ना, वो पहले साल में ही उतर गया कि भाई ग्लैमरस जॉब होते हैं।
हम्म। पर वो कहते हैं ना, आग में तपकर ही सोना सोना बनता है, है ना?
सोना बनता हो।
एब्सोल्युटली, वो आपको ना ह्यूमिलिटी सिखाता है कि भाई ये काम या कोई काम बुरा नहीं है।
हाँ।
आप
बिल्कुल।
छोटा या बड़ा नहीं है।
हाँ, आप सर्विस इंडस्ट्री में आप काम कर रहे हो, चाहे आप किचन में काम कर रहे हो, चाहे आप सफाई कर रहे हो, चाहे आप किसी की झूठी प्लेटें उठा रहे हो, कोई बुराई थोड़ी ना भाई।
हाँ। हम्म। बिल्कुल,
आप
बिल्कुल।
बिल्कुल।
बड़ा डिग्निटी वाली बात है कि
काम
हम्म।
आप काम कर रहे हो, you are contributing, right?
बिल्कुल। काम करो, कुछ काम करो।
या या और मेरे ना जो फर्स्ट जॉब थी बड़ी इंटरेस्टिंग थी।
अ,
हाँ।
सो सन 2000 में ना ज़्यादा होटल्स नहीं होते थे, तो हम हमारे जो सीनियर्स जो हमसे पहले रहे हैं, तो वो ढाई हज़ार से तीन साढ़े तीन हज़ार की नौकरी लगती थी, और उसके लिए ना लड़ाई हो जाती थी कि मतलब गिनती के पाँच छः नौकरियां निकलती थी, उसमें पाँच सौ लोग आ गए, तो
हम्म। हम्म। हाँ।
कंपटीशन
कंपटीशन बहुत था। तो हम लोग तो, मैं और मेरे gang of friends, young kids, तो हम लोग तो बड़े कॉन्फिडेंट थे कि हमारा तो नौकरी लगेगी नहीं, क्योंकि हम तो इतने ब्राइट हैं नहीं।
हम्म।
तो हम लोग पहुंचे, मेरा पहला जो इंटरव्यू हुआ था वो ढाई दिन तक चला जी, और वो साढ़े तीन हज़ार रुपये के लिए ढाई दिन की जो मेहनत मुशक्क़त करी, तो वो कहते हैं ना नानी याद आ गई, एक्चुअली क्या होता है वही हुआ।
अच्छा।
और उसमें एक दिन ऐसा था कि मैं एक दिन आया, चला गया, नेक्स्ट डे जब बुलाया, सुबह ग्यारह बजे बुलाया, मैं ग्यारह बजे पहुंच गया। सुबह ग्यारह बजे से लेके अगले दिन शाम को साढ़े पाँच बजे तक मैं होटल में था। एंड मैंने पहली दफ़ा ज़िंदगी में मैं सोया ही नहीं, क्योंकि मुझे इतना ज़्यादा काम करना पड़ा जस्ट फॉर my interview
हम्म।
for your interview.
हम्म।
कि मैं मतलब बुरा हाल हो गया। उसके अंदर भी मैं किसी बेगानी शादी में मैं पास्ता काउंटर पे खड़े होकर पास्ता भी बनाया।
नहीं, बिल्कुल। तो बिल्कुल मतलब इतनी मेहनत की है, अब मेहनत अ, जब भी हम करते हैं मीठा होता है, तो इसीलिए एक अच्छी सी रेसिपी है जो हम देखने वाले हैं।
का जो फल होता है वो मीठा होता है। एक मीठे से जामुन ड्रिंक की।
यस।
You know, आज से चार साल पहले, पाँच साल पहले जब मैंने यूट्यूब पे वीडियोस डालने शुरू करे थे, तो मेरा ना एक बड़ा सीधा सा फंडा होता था। uh, मैं अपने किचन का नाम रखा था के किचन, और मैं उसको बड़े स्ट्रेट अवे इंट्रोड्यूस करता था, फटाफट बोल के out straight on to the recipe, ज़्यादा कोई बातचीत नहीं, झटपट रेसिपी एंड डन। आज वैसे करता हूँ, दिखाता हूँ मैं कैसे करता था। हाय, मैं हूँ chef Kunal Kapoor and welcome to my kitchen, the K kitchen.
उसके बाद टिंग डिंग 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 म्यूजिक, उसके ऊपर वो शॉट्स ऑफ द डिश जो हम आज बनाने वाले हैं। और जैसे ही वहां से वापस आते थे आई वुड बी लाइक, और आज के किचन में हम बनाने वाले हैं जामुन का शरबत, यानी कि काला खट्टा। चलिए शुरू करते हैं। And that's about it. You know, बातचीत कम, काम ज़्यादा। लेकिन over the period of time मुझे समझ आई है कि लोगों को बातचीत बहुत पसंद है। चलिए बातचीत भी करते रहते, काम भी हो जाएगा। हाँ, मेरा पानी। सो, आज जामुन के शरबत के लिए या फिर काला खट्टा बनाने के लिए हम ले रहे हैं ताज़े जामुन, अच्छे से धुले हुए हैं और उसमें डाला है पानी। रॉकेट साइंस तो है नहीं। इसके अंदर जो काला खट्टा बनाने के लिए हम डालेंगे चीनी। चीनी की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा होती है, आप चाहें तो उसे कंट्रोल कर सकते हैं। इसी में जाएगा नमक। अभी हल्का सा टुवर्ड्स the end इसको हम एडजस्ट कर लेंगे। थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर। इसमें अब हम डालेंगे थोड़ा सा काला नमक, और ये है भुना हुआ और साथ ही कुटा हुआ जीरा। ये इंपॉर्टेंट है। लुक एट दिस, कैसे इसकी जो स्किन है वो रप्चर हो गई है और अंदर का जो फ्लेश है उसका कलर बाहर आ रहा है। एट द सेम टाइम वो जो गूदा है वो डिसइंटीग्रेट होके जो पानी है उसे थिक करेगा। अब क्या करेंगे, एक पोटैटो मैशर की मदद से या फिर आप करछी की मदद से इसे जेंटली प्रेस करिए। होगा क्या, इसका जो पल्प है वो सीड से अलग हो जाएगा, ये जल्दी मैशी होगा। It will just increase that, fasten the cooking process actually. There you go, brilliant. और अब आप इसका रंग देखिएगा, बहुत ही बढ़िया, like I said wine colour या जामनी रंग। एक्चुअली जामुन से तो जामनी रंग बना है। वाह, look at that beautiful nice colour, awesome. ये पोटैटो मैशर से इसका जूस निकालने के लिए ध्यान रहे कि सीड जहां तक हो सके वो टूटे ना, उसमें हल्की सी कड़वाहट रहती है जो हम नहीं चाहते हमारे काला खट्टा शरबत के अंदर आए। Nice, perfect. I mean just look at that, बढ़िया जामनी रंग और इसकी महक भी बढ़िया है। और जिन जिन लोगों को जामुन खाना पसंद नहीं है उनको ये बहुत पसंद आएगा, क्योंकि इसकी जो ड्राइनेस है वो हम ऑफसेट कर चुके हैं चीनी डालकर, और बाकी बचा नींबू वो जब ये ठंडा होगा तब डालेंगे। ब्यूटीफुल कलर, कंप्लीटली ठंडा हो चुका है ये। इसमें अब जाएगा नींबू का रस।
ऑनेस्टली नींबू का जो रस है, क्वांटिटी मैं मेंशन कर दूंगा, लेकिन आपको डिसाइड करना है कि कितना खट्टा या कम खट्टा चाहिए। You can accordingly adjust. ये रहा, ऑसम। काला खट्टा, ज़रा सा तीखा काली मिर्च की वजह से, ऑसम। चलिए इसे अब हम सर्व करते हैं।
It looks so yummy. <laughs> Like मुझे अब पीना है। Okay, so I have a question here for you.
ji.
कहते हैं, मतलब ऐसा मैंने सुना है um, कि uh, जब कोई भी शेफ सेलिब्रिटी बन जाता है तो फिर वो कुक करना छोड़ देते हैं या वो खुद कुक नहीं करते हैं। तो इस स्टेटमेंट में, इस बात में कितनी सच्चाई है कि ये सिर्फ शूटिंग के लिए है या आप रियल में अभी भी वैसे ही कुक करते हैं जैसे स्टार्टिंग में करते थे?
मेरे लिए I don't think कुछ चेंज हुआ है। इनफैक्ट मेरा काम और बढ़ गया है। जब तक आप एक होटल के दायरे में या रेस्टोरेंट के दायरे में बनाते हैं, आपका एक लिमिटेड मेन्यू रहता है और आपके एक्सपेक्टेशन ये होती है कि जी कस्टमर आएगा उसको गर्मा गर्म टेस्टी खाना टाइम से मिल जाए।
ओके,
बट जैसे आप, जैसे मेरे यूट्यूब चैनल पे आप जाएंगे, आप देखें इतने सारी वीडियोस हैं, या जब आपको लोग जानना शुरू कर देते हैं, उनकी एक्सपेक्टेशन होती है कि आपसे ये पूछे, ये पूछे, ये पूछे, तो आपका बैकवर्क और स्टार्ट हो जाता है। आप और ज़्यादा रिसर्च करना शुरू करते हो। अगर कोई बोलता है जी हाँ जी फलानी चीज़ मुगलाई है, तो वहाँ तक सीमित नहीं होना चाहिए। मुगलाई है किस वक्त की मुगलाई, मतलब किस समय की मुग, वो मुगलाई डिश है, मुगलों में वो कौन सा राजा या बादशाह था जिसके यहाँ पे बना था या जिसके रेन में वो बना था, उसके पीछे की स्टोरी क्या है।
मुगलाई है जो ये
हाँ।
प्लस आप जो फैक्ट्स बोलते हैं, you have to be very clear. Plus जो आप पका रहे हैं, अगर वो प्रॉपर रेसिपी नहीं है, जैसे मैंने उसमें बताया रेसिपी स्टेप बाय स्टेप मैं बता रहा हूँ, और मैं बोल रहा हूँ अब चीनी आप एडजस्ट करो, नींबू आप एडजस्ट करो, मैं तो दे रहा हूँ रेसिपी।
हाँ।
तो these things are very important. और जब तक आप ये अपने हाथ से करेंगे नहीं ना, वो कला जो है ना, वो धूल जम जाती है उस पर, अगर आप उसको साफ नहीं करेंगे, उसको यूज़ नहीं करेंगे।
हाँ, बिल्कुल।
तो मेरे लिए किचन अभी भी मेरा हैप्पी जोन है।
हम्म।
अगर मैं स्ट्रेस्ड होता हूँ, I cook, if I am happy I cook. और जिस दिन वो छोड़ दूंगा तो फिर वो
अभी आपने स्ट्रेस की बात की।
डिप पे। हम्म।
होटल इंडस्ट्री, सर्विस इंडस्ट्री अपने आप में बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल है, खासकर अगर हम आज के परिप्रेक्ष्य की बात करें तो इतना कंपटीशन है कि उस competition you have to live up to expectations, you have to live up to stars and things like that.
जी।
तो किस तरह से इस स्ट्रेस को मैनेज कर सकते हैं और <clears throat> आप कैसे करते हैं?
देखिए, स्ट्रेस ना होटल इंडस्ट्री में बहुत हाई है एंड हर दिन हर पल एक स्ट्रेस आता रहता है।
हम्म।
पहला स्ट्रेस होता है कि आपको obviously you have to give a lot of time, और जब Diwali, Dussehra, new year, party time, everybody is enjoying, गर्मियों की छुट्टी, सर्दियों की छुट्टी, सबसे ज़्यादा बिजी किचन होता है। आई रिमेंबर जैसे uh, करवा चौथ है, आजकल है कि सब हस्बैंड्स जाते हैं जल्दी के भाई ऑफिसेज भी जल्दी भेजते हैं कि भाई ओके गो, आपकी पूजा है, वाइफ ने कुछ खाया नहीं होगा।
हम्म।
और आजकल आप देखेंगे करवा चौथ पे रेस्टोरेंट्स पैक्ड होते हैं
हाँ।
हाँ।
और सारे शेफ्स वहाँ होते हैं, you know they are cooking.
हाँ।
तो हर इंपॉर्टेंट ओकेजन पे आपको वहां पर होना है। तो देर इज अ फैमिली की तरफ से स्ट्रेस। सेकंड स्ट्रेस होता है कस्टमर का, एक्सपेक्टेशंस बहुत बढ़ गए हैं, शेफ को बुलाओ, ये ठीक नहीं, ये ठीक नहीं, ये ठीक नहीं, ये ठीक नहीं है, सो वो स्ट्रेस है।
हाँ, हाँ। I know.
Then कभी कभार आपको ईर्ष्या होती है, अरे यार वो फलाना शेफ मुझसे आगे बढ़ गया, उसने ये कर लिया, उसने कर लिया। तो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस अलग अलग लेवल पर अलग अलग किस्म के रहते हैं।
हम्म।
और मैं स्ट्रेस को ना बड़े, इनफैक्ट अभी मैं हाल फिलहाल कल परसों मैं कॉलेज में था, तो मुझे स्टूडेंट से पूछा कि हमें तो अभी से स्ट्रेस हो जाता है।
हाँ।
मतलब बाबा अभी से स्ट्रेस कैसे, कह रहे सर कैसे डील कर, मैं मतलब बड़ा छोटा सा एग्जाम्पल दिया, मतलब जैसे ये बोतल पकड़ी आपने,
हाँ।
कितने डेढ़ सौ दो सौ ग्राम की होगी, हल्की है, आप भी पकड़ सकते हैं।
हाँ।
आप दो मिनट पकड़ेंगे, पाँच मिनट पकड़ेंगे, कोई बात नहीं, आधा घंटा जब पकड़ेंगे ना ये भारी लगने लगेगी।
हम्म।
बिल्कुल।
अगर आप एक घंटा पकड़ेंगे आपका हाथ नम पड़ जाएगा, उससे ज्यादा पकड़ेंगे तो आपका पूरा आर्म और पूरा शरीर दुखेगा।
हम्म।
हमारे जो स्ट्रेस भी है ना वो ऐसे ही है, जितनी जल्दी आप उसको रख देंगे, भुला देंगे और आगे जिंदगी में बढ़ेंगे, उतनी जल्दी आप स्ट्रेस फ्री हो जाएंगे।
राइट।
वो छोटी सी चीज़ भी बड़ी भारी पड़ जाती है शरीर पे, दिमाग पर, और वो अनेक बीमारियां <laughs> करती है आपको।
क्या बात है। हाँ।
इसलिए कितनी ज़िंदगी है, क्या करना है जीवन में, कुछ नहीं पता।
बिल्कुल।
छोटे छोटे जितने स्ट्रेस हैं, आप ये नहीं कह सकते कि जी मैं तो स्ट्रेस फ्री हो जाऊँ, मैं तो सोचूंगा ही नहीं।
हम्म।
सोचिए, जितना कम सोच के छोड़ दीजिए अगर वो हैंडल नहीं हो रहा।
तो चलिए इसी स्ट्रेस को रिलीज करते हैं और वो रिलीज करने के लिए हमने आपके लिए एक छोटी सी गेम यहाँ प्लान की है, which is a rapid
Okay,
Examination है।
fire round.
<laughs>
I am very bad at rapid fire.
<laughs> तो आपके पास सिर्फ तीन सेकंड हो गए, तीन भी नहीं, I guess a blink of eye.
दो मिनट में आपको बारह क्वेश्चन आंसर करने हैं।
मैं आपको बता दूं, मैं स्ट्रेस में ना मैं आंसर भूल जाऊंगा।
हाँ, नहीं नहीं नहीं।
मैं होता है मेरे साथ, मैं जो आता भी होगा ना मैं वो भी भूल
हम नहीं
तो चलिए,
जाऊंगा।
भूलने देंगे, निकलवा लेंगे आपसे आंसर्स।
फंस गया आज।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
चलिए स्टार्ट करें।
सबसे पहला सवाल मेरा ये है, सत्या जब अ, कुछ काम नहीं करती है तो वो कुकिंग करती है, जब वो फ्री होती है। आप फ्री होते हो तो क्या करते हो?
आ, मैं मैं भी कुकिंग कर रहा होता हूँ।
<laughs> नहीं, जब कुकिंग नहीं करते हो तब क्या करते हो?
वाह
तब क्या करता हूँ? Reading. I love reading.
Okay,
वाह। अच्छा, वो सबसे घटिया डिश जो आपने आज तक खाई हो, आपको लगता है कि यार ये नहीं होती तो कितना अच्छा होता?
जल्दी।
चॉकलेट बैंगन का भरता with chocolate flavour.
<laughs> Okay, okay, okay. So now the the most amazing dish you have ever had.
आलू मेथी मम्मी के हाथ की बनी हुई।
अरे वाह, क्या बात है!
Oh, wow, nice.
My favourite too, I just love methi.
Okay,
Best Indian city for street food?
Amritsar,
अरे वाह!
okay.
Amritsar.
Now your favorite chef.
Chef Sanjeev Kapoor.
Sanjeev Kapoor. Okay.
Okay, your favourite Kishore da song?
Neele Neele Ambar,
Ah, nice.
वाह, क्या बात है!
lovely song.
Okay, so now I have one more question. Your comfort food.
Usually anything with potato, आलू की कोई भी सब्जी।
Hey, I, I also love potato.
You're a potato person?
<laughs> It's my favorite.
Boom.
<laughs> Okay, so any other question?
You're potato people.
Food that's a fad.
Food, that's a
That's a fad.
Fad.
mm, fast food is a fad,
Okay.
Okay.
pretty much.
So, uh,
Master chef जज और a chef in the kitchen?
Both,
Both.
of course.
Okay.
great. Uh, so, yeah, मेरे questions खत्म हो गए।
So I think you have scored like 100 out of 100.
हाँ।
Thankfully, otherwise I freeze under stress. कोई मुझसे पूछता है रैपिड फायर और एक सवाल पूछता है, मैं like I don't know.
बट आलू इनका फेवरेट है तो उनके उनके लिए इनको ब्राउनी पॉइंट्स दे सकते हैं हम।
हम्म, बिल्कुल।
It is yummy.
<laughs>
आलू सबसे ज़्यादा देखिए सस्ती सब्जी है और एक ऐसी सब्जी है जिसको आप अलग-अलग तरीके से बना सकते हैं,
हाँ, कहीं भी फिट हो जाती है।
बिल्कुल।
कहीं भी फिट हो जाती है। It's very tasty, it's nutritious as well.
It is, it is, it is undoubtedly.
हम्म, टमाटर को बहुत कंपटीशन दे सकता है।
हाँ, <laughs> आजकल टमाटर इज वेरी हाई, उसके रेट बड़े हाई हो गए।
हाँ।
Thank you Kunal ji, आप यहाँ आए।
Okay.
Thank you.
विश कि ये बातचीत चलती रहती चलती रहती, लेकिन शो है, टाइम का लिमिट है, लेकिन ज़रूर आपसे फिर मिलेंगे और इसी उम्मीद के साथ कि आप और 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 दिन ब दिन प्रगति करते रहें।
अच्छा,
इसी उम्मीद के साथ आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, thank you so much.
thank you, thank you, thank you.
Thank you so much.